हाय फ्रेंड्स, यहाँ से सीरीज स्टार्ट हो रही है Dimensity 7020 की। आज का comparison Dimensity 7020 versus Snapdragon 695 है। तो देखते हैं कि दोनों ही प्रोसेसर में से कौन सा प्रोसेसर जो है ज़्यादा बेटर है। तो इसे फाइंड आउट करने के लिए वीडियो को आपको पूरा लास्ट तक देखना पड़ेगा, जिसमें मैं आपको बताऊंगा conclusion, benchmark, gaming graphics and बाकी सारे डिटेल्स। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Tech Room. वीडियो के यहाँ पे स्टार्ट किया जाए तो दोनों ही प्रोसेसर जो है अनाउंस डेट के मामले में डायमेंसिटी अनाउंस किया गया था फरवरी 2023 में, स्नैपड्रैगन अक्टूबर 2021 में। मतलब स्नैपड्रैगन थोड़ा पुराना प्रोसेसर हो चुका है। एंड क्लास की बात करें तो दोनों ही जो प्रोसेसर दिए गए हैं वो मिड रेंज क्लास में आते हैं। एंड मॉडल नंबर की बात किया तो स्नैपड्रैगन का मॉडल नंबर SM6375 है। वहीं टीडीपी की बात किया तो टीडीपी दोनों ही प्रोसेसर का सेम है, मतलब दोनों ही प्रोसेसर का आपको जो मैक्सिमम स्पीड देखने को मिलेगा वो सिमिलर रहेगा। एंड टीडीपी का बता दूं कि जिसका जितना हाई वो टीडीपी रहेगा उतना परफॉर्मेंस बढ़ता है, लेकिन उसके साथ साथ battery drain and heating issue होता है। तो दोनों ही प्रोसेसर में इस मामले में सेम रहने वाले हैं। एंड अब बात किया जाए आर्किटेक्चर का, तो आर्किटेक्चर में दोनों ही प्रोसेसर ऑक्टा कोर दिए गए हैं। डायमेंसिटी मिलेगा two core two point two Cortex A seventy eight, बाकी सिक्स कोर टू गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक है, कॉर्टेक्स ए फिफ्टी फाइव के साथ आते हैं। वहीं पे स्नैपड्रैगन की बात करें तो यहाँ पे भी वही मिलेगा, two core two point two Cortex A seventy eight and six core one point eight Cortex A fifty five. तो यहाँ पे जो स्नैपड्रैगन में परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी वो प्राइमरी कोर्स का परफॉर्मेंस वाला जो दिया गया है वो सिमिलर है, टू कोर टू पॉइंट टू पे ही क्लॉक है, कॉर्टेक्स ए सेवेंटी एट है। बाकी जो सिक्स कोर बैटरी इफिशियंसी के लिए दिए गए हैं वो सिक्स कोर वन पॉइंट एट पे क्लॉक है, जबकि डायमेंसिटी में सिक्स कोर टू गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक आते हैं। तो स्लाइटली सा बेटर डायमेंसिटी अभी हुआ, बाकी तो दोनों ही प्रोसेसर अभी सिमिलर चल रहा है। एंड यहाँ पे फ्रीक्वेंसी की बात करें तो फ्रीक्वेंसी दोनों ही का परफॉर्मेंस कोर सेम है, टू थाउजेंड टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक रहता है। एंड फैब्रिकेशन की बात करें तो फैब्रिकेशन जिसका जितना स्मॉल फैब्रिकेशन होगा उतना बेटर प्रोसेसर होगा। तो यहाँ पे दोनों ही जो प्रोसेसर देखने को मिलेंगे वो six nanometer T S M C based technology पे आते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पे इसकी battery life and power efficiency दोनों ही सिमिलर रहेगी। एंड यहाँ पे बात की जाए ग्राफिक्स की, तो ग्राफिक्स यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट रहेगा, क्योंकि जीपीयू में डायमेंसिटी मिलेगा I M G B X M eight two fifty six. ये आपको पिछली बार मिला था डायमेंसिटी नाइन थर्टी में। आगे आने वाले टाइम में मैं डायमेंसिटी नाइन थर्टी का भी कंपेरिजन करूंगा ताकि आपको आइडिया लगे कि दोनों प्रोसेसर में डिफरेंस है भी या नहीं। एंड इसका आर्किटेक्चर पावर वी आर है, लास्ट उसमें पावर वी आर बी सीरीज था। इसमें स्नैपड्रैगन मिलेगा एडनो 619, इसका आर्किटेक्चर एडनो 600 है। ग्राफिक्स को समझने के लिए मैं आपको गेमिंग डेटा भी बताऊंगा एंड थ्री डी मार्क भी बताऊंगा, तो देखते रहिए। अब बात की जाए यहाँ पे फ्रीक्वेंसी सपोर्ट की, तो डायमेंसिटी जो है नाइन हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक चलता है एंड स्नैपड्रैगन नाइन फिफ्टी मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक चलेगा। तो थोड़ी सी बेटर फ्रीक्वेंसी स्नैपड्रैगन में, but better graphics I think I M G B X M में ही मिलेगा। आगे गेमिंग ग्राफिक्स से आपसे पता चल जाएगा। अब बात करें फ्लोटिंग पॉइंट सपोर्ट की, तो फ्लोटिंग पॉइंट सपोर्ट में डायमेंसिटी में आता है टू सिक्सटी गीगा फ्लॉप्स का स्पीड एंड स्नैपड्रैगन में फोर एटी सिक्स गीगा फ्लॉप्स की स्पीड दी गई है।
एंड मेमोरी टाइप सपोर्ट में जो रैम टाइप सपोर्ट है दोनों ही फ़ोन का जो सपोर्ट मिलेगा वो L P D D R four X and U F S two point two का स्टोरेज टाइप मिलेगा। बट एक्चुअल जो प्रोसेसर सपोर्ट करता है डायमेंसिटी वो L P D D R five का मैक्सिमम सपोर्ट कर सकता है, जिसकी रैम फ्रिक्वेंसी 2750 और 3200 मेगाहर्ट्ज़ हो सकती है। स्नैपड्रैगन का मैक्सिमम सपोर्ट ही L P D D R four X and U F S two point two है। इसकी रैम फ्रिक्वेंसी 2133 मेगाहर्ट्ज़ की है। स्टोरेज टाइप में देखा जाए तो दोनों जो प्रोसेसर हैं फोन में यूएफएस 2.2 के साथ आएंगे, बट डायमेंसिटी का मैक्सिमम सपोर्ट यूएफएस 3.1 का है, वही स्नैपड्रैगन का मैक्सिमम सपोर्ट यूएफएस 2.2 का ही है। गेमिंग की बात करें तो गेमिंग से आपको ग्राफिक्स का डेटा का आइडिया लगेगा। तो डायमेंसिटी का डेटा मैंने रिसेंटली लॉन्च हुए Motorola G54 से लिया है एंड स्नैपड्रैगन का भी डेटा मैंने रिसेंटली लॉन्च Motorola G84 से लिया है। दोनों ही काफ़ी हाई कंपेटिटिव वाले स्मार्टफोन है। तो देखते हैं कि गेमिंग ग्राफिक्स कैसा रहेगा। देखिए फ्री फायर के मामले में दोनों ही प्रोसेसर सिमिलर है, 40 मैक्स हाई का ही सपोर्ट करेंगे। एंड पबजी मोबाइल मतलब BGMI की बात करें तो यहाँ पे 40 एच डी हाई का ही सपोर्ट मिलेगा। And next call of duty की बात करें तो कॉल ऑफ ड्यूटी में भी दोनों का मैक्सिमम फ्रेम रेट 40 रहने वाला है, लेकिन यहाँ पे डिफरेंस देखने को मिलेगा ये कि डायमेंसिटी में हाई के साथ मैक्स का सपोर्ट दिया गया है, वहीं स्नैपड्रैगन में वेरी हाई के साथ वेरी हाई का ऑप्शन इनेबल दिया गया है। वैसे स्नैपड्रैगन में भी आप हाई के साथ मैक्स एंजॉय कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोनों ही इन गेम ग्राफिक्स के मामले में सिमिलर प्रोसेसर देखने को मिलेंगे। एंड अब बात की जाए यहाँ पे वीडियो कैप्चर की, वीडियो कैप्चर में डायमेंसिटी स्लाइटली सा बेटर होगा क्योंकि इसमें टू के एट थर्टी एफ का ऑप्शन दिया गया है, स्नैपड्रैगन में one K at thirty F S and one K at sixty F S का ऑप्शन दिया गया है। वहीं पे वीडियो प्लेबैक भी ऐसे ही है, two K at thirty F S and Snapdragon में same one K at sixty F S. बात करें डिस्प्ले रेजोल्यूशन की तो दोनों ही प्रोसेसर सिमिलर हैं, two thousand five hundred twenty into ten eighty pixels के साथ आते हैं। एनपीयू भी दोनों ही प्रोसेसर के साथ दिया गया है, स्नैपड्रैगन में हेक्सागन 686 का सपोर्ट दिया गया है। कनेक्टिविटी की बात करें तो कनेक्टिविटी में देखिए दोनों ही प्रोसेसर में 5G सपोर्ट मिलेगा, बैंड एक बार ध्यान से चेक कर लीजिएगा। बाकी 4G की बात करें तो यहाँ पे दोनों ही प्रोसेसर में एल टी कैट 18 का सपोर्ट मिलेगा, ब्लूटूथ 5.2 टेक्नोलॉजी मिलेगी, वाईफाई 5 का सपोर्ट मिलेगा। तो ओवरऑल कनेक्टिविटी के भी मामले में दोनों ही प्रोसेसर सिमिलर देखने को मिलेंगे। अब बताता हूँ बेंचमार्क स्कोर। बेंचमार्क में मैंने थोड़ा सा डिफरेंट किया है, Geekbench 5 एंड Geekbench 6 का दोनों का स्कोर इस बार बताऊंगा क्योंकि हर बार आप लोगों को कंफ्यूजन हो जाता था। यहाँ पे सिंगल कोर परफॉर्मेंस में डायमेंसिटी का स्कोर 704 आता है Geekbench 5 पे एंड 920 आता है Geekbench 6 पे। वैसे रेड कलर वाला जो Geekbench 6 को बताता है एंड ब्लैक वाला Geekbench 5 को। एंड बात करें स्नैपड्रैगन की तो इसमें 704 आएगा Geekbench 5 पे, मतलब सिमिलर स्कोर रहता है, जबकि Geekbench 6 पे स्कोर थोड़ा डिफर करता है, 899 का स्कोर देखने को मिलेगा। एंड मल्टी कोर की बात करें तो मल्टी कोर डायमेंसिटी का 1852 है ऑन Geekbench 5, Geekbench 6 पे इसका 2289 हो जाएगा। वहीं स्नैपड्रैगन का जो स्कोर है 1800 रहता है, मतलब Geekbench 5 पे ज़्यादा डिफरेंस नहीं देखने को मिलेगा दोनों ही प्रोसेसर के बीच में, बट यहाँ पे Geekbench 6 का डिफरेंस थोड़ा सा रहता है।
एंड अब बात करें यहाँ पे Antutu benchmark स्कोर की। Antutu benchmark स्कोर में जो यहाँ पे डायमेंसिटी का स्कोर है वो है four lakh seventy seven thousand four hundred and four twelve, ये Antutu benchmark 10 का स्कोर है। एंड 695 का भी Antutu benchmark 10 का ही स्कोर है four lakh and thirty thousand। मतलब थोड़ा सा डिफरेंस हुआ कि डायमेंसिटी जो है वो थोड़ा सा बेटर हुआ स्नैपड्रैगन के कंपेरिजन में। एंड अब बात करें थ्री डी बेंचमार्क स्कोर ही डायमेंसिटी का two thousand four hundred and plus आएगा, मतलब गेमिंग ग्राफिक्स में काफ़ी बेटर आपको परफॉर्मेंस प्रोवाइड करेगा। वहीं स्नैपड्रैगन का 1215 है, ये नॉर्मल जीपीयू है जो कि आपको 750G में भी देखने को मिला था। एंड अब बताता हूँ कंक्लूजन कि आपको कौन सा प्रोसेसर कंसीडर करना चाहिए। देखिए सीपीयू परफॉर्मेंस के मामले में Dimensity 45 स्कोर करेगा एंड स्नैपड्रैगन में 41 स्कोर रहेगा। तो ओवरऑल जो परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलेगी वो डायमेंसिटी में बेटर होगी। स्लाइटली से इसका जो परफॉर्मेंस मतलब बैटरी एफिशिएंसी कोर है वो स्लाइटली सा बेटर ओवरक्लॉक है। एंड जो स्नैपड्रैगन है इसमें वही थोड़ा सा कम है। बाकी और चीज़ें आपको सिमिलर देखने को मिलेंगी। थोड़ा सा एग्जीक्यूटर एग्जीक्यूशन यूनिट जो है स्नैपड्रैगन में कम दिया गया है, बाकी डायमेंसिटी में थोड़ा सा बेटर दिया गया है। एंड गेमिंग परफॉर्मेंस की बात करें तो डायमेंसिटी थर्टी स्कोर करेगा, स्नैपड्रैगन का 29 स्कोर आएगा। तो गेमिंग के मामले में दोनों ही प्रोसेसर सिमिलर रहेंगे इन गेम ग्राफिक्स क्योंकि सिमिलर सपोर्ट करते हैं। एंड अब बात करें बैटरी लाइफ सपोर्ट की, डायमेंसिटी का स्कोर 84 होगा, स्नैपड्रैगन का 85 स्कोर होगा, because दोनों ही प्रोसेसर सिमिलर हैं, 6 nanometre fabrication TSMC technology के साथ आते हैं। एंड अपने पर्सनल स्कोर की बात बता रहा हूँ, यहाँ पे जो डायमेंसिटी से मैं 47 दूंगा, स्नैपड्रैगन को 45। स्नैपड्रैगन हल्का सा पीछे आपको देखने को मिलेगा, पहला जिसमें हल्की सी ग्राफिक्स कम करके दी गई है एंड दूसरा इसका थोड़ा सा परफॉर्मेंस कम मिलेगा एंड लास्ट इसमें आपको जो देखने को मिलेगा वन के सिक्सटी एफ का सपोर्ट, बाकी डायमेंसिटी में टू के का ऑप्शन दिया गया। एंड बाकी जितनी भी चीज़ें हैं सभी सिमिलर हैं फ़ोन के मामले में। एंड अगर ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात करें डायमेंसिटी डेफिनेटली बेटर हो जाएगा because में L P D D R five and U F S three point one का भी सपोर्ट दिया गया है, इसलिए यहाँ पे डायमेंसिटी एक क्लियर विनर बनेगा। एंड फ़ोन की बात करें तो दोनों ही फ़ोन आपको सिमिलर ही देखने को मिलेंगे परफॉर्मेंस के मामले में, ज़्यादा डिफरेंस नहीं रहेगा। अगर आप इन दोनों फ़ोन में से कोई फ़ोन कंसीडर कर रहे हैं, मतलब बाई कर रहे हैं, तो ज़रूर बताइएगा ताकि और लोगों की भी हेल्प हो सके। और अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि मेरी हेल्प हो सके। बाकी कुछ भी पूछना है तो कमेंट कीजिएगा, मैं हेल्प कर दूंगा।